देखे हमारे साथ सबसे बड़ी problem क्या होती है जब हम पढ़ने बैठते हैं बुक आपके सामने आप physically महां present हो लेकिन mentally present ही नहीं हो बहुत सारे thoughts जो आपके दिमाग में घूमते रहते हैं घूमते रहते हैं वो आपको अर्चन पैदा कर रहे हैं पढ़ने में तो उसके लिए क्या कीजे एक simple रस्ता मैं आप लोगों को बताता हूँ एक simple practice है अगर आप वो साथ दिन तक जारी रखते हैं तो आपको अपनी study में भी फाइदा मिलेगा आप पूरे 24 गंटे में आदा गंटा ऐसा निकालिए जिसमें आपको इन thoughts को remove करना है और अपने दिमाग में thoughts को आने ही नहीं देना है ठीक है मतलब क्या है जरा समझिए पूरे दिन में सुबह का जो time होता है वो सबसे अच्छा होता है आप morning walk पर निकलिए जादा तर क्या होता है जो morning walk पर जाते है ना उनका अपने रस्ते और रस्ते में आने वाली चीज़ों पर ध्यानी नहीं होता है हमारा ध्यान का होता ह घर पे क्या चीज रह गई रह गई दोस्त की party में क्या हुआ था last night क्या हुआ था कल मैं क्या कर रहा था परसो क्या करूंगा आगे आने वाले time में क्या करूंगा you know planning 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 कल का plan परसो का plan ऐसे करके सारा समय निकल जाता रस्ते में और हमारा ध्यानी नहीं जाता कि हम जिस रस् जो सामने चीजें आ रहे हैं उनको ध्यान से देखिए उन पे focus कीजिए सडक पे ध्यान दीजिए ग्रीनरी पे ध्यान दीजिए वहिकल जा रहे हैं उन पे ध्यान दीजिए लोगों पे ध्यान दीजिए concentrate करिए और कोशिश करिए उनको memorize करने की present time अगर आप जीना सीख यह बहुत जादा important step है जो आपको अपनी memory को sharp करने के लिए ज़रूरी है